Hey guys, what's up, welcome back to my YouTube channel, I am Ankit तो आज का वीडियो डेडिकेटेड है हमारे प्राइविट पार्स के उपर बहुत सारे लड़कों को ये प्रॉब्लम होती है कि जो हमारा प्राइविट पार्ट का एरिया होता है उसके पास की जो थाइज होती है उस अपका कलर दीटे दीटे बहुता सा डार को जाता है और अगर आप उस कलर को थोड़ा सा लाइटन करना चाहते हैं नाचरली तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है जो भी मैं आपको रहमेडी बताने वाला हूँ वो सिर्फ प्राइविट पार्ट के एरिया पे ही नहीं अगर आपकी कोहनी काली है, घुटने काले है, गर्दन काली है या कमर काली है तो आप उस पर भी इस्तमाल कर सकते हैं वो उसको भी लाइक करने में काफी हल्प करें तो if you are interested in this topic, make sure you watch this video till the end consider subscribing and let's get started तो ये जो मैं आपको रहमेडी बता रहा हूँ ये sensitive skin के लिए है, ये बिलकुल natural है आपको वीक में at least 3-4 times ज़रूर अप्लाई करना है और for a month, तब ही आपको इसके visible results मिलेंगे, इसके लिए हमें चाहिए muleti powder, इसके कोई side effects नहीं है, ये मैंने लिए है patanjali की, इसको मैंने crush कर लिया है और इसका powder बना लिया है, this is totally pure and इसमें कोई side effects नहीं होंगे, it's all natural, दो चम्मच हमने muleti powder के लिए लिए है, इसके इंदर हम add क करेंगे, दो चम्मच aloe vera gel, अगर आपके पास plant है, तो आप वो ले सकते हैं, that is well and good, अगर आपके पास नहीं है, तो मैं यहाँ पर patanjali का aloe vera gel यूज़ कर रहा हूँ, इसको हमें अच्छे से mix करना है, और आपका गाढ़ा paste ready हो गया है, इसको आप अपने private part के एरिया प sensitive skin के लिए सबसे best होती है, इसमें आपको कोई भी side effect नहीं होगा, अगर आपकी skin बहुत जादा ही sensitive है, और आपको swelling की problem हो जाते है, या breakout हो जाते हैं, तो यह उन इस skin के लिए सबसे best है, यह आपकी skin को dark से light करने में काफी help करती है, और aloe vera gel के बारे में थो हम सबको पता है बहुत ही जादा helpful होती है, आपकी skin को bright बनाने में, इसको hydrate करने में, तो यह तो थी सिर्फ एक remedy, अब मैं आपको देता हूँ कुछ और ऐसे tips and tricks जो कि आपको definitely use करने चाहिए, अब से पहले आप बहुत जादा tight underwear पहनना बंद कर दीजे, क्योंकि जब हम बहुत जादा tight underwear प पास जितना भी area है, उसको trim करके रखना चाहिए, जिससे की पसीना कम generate हो और यह infection के chances कम हो, यह मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया हो है कि हमें अपने प्राइवेट पास सावून का स्तमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि वह आपके pH level को unbalance कर देता है, सावून का pH level बहुत जादा होता है, हमारी skin बहुत जादा sensitive होती है, तो आपको एक intimate wash उज़ करना चाहिए, मैं कुछ अच्छे intimate wash के link description box में डाल दूँगा, if you want you can check them out, आप प्लीज अपने private part को नहाने के पाद अच्छे से dry करिए, तो ही आप underwear पहनिए, अगर आप गीले रखेंगे त और similarly आपको अपने private part के पास भी loofah का यूज़ करना चाहिए, जिसते की जो वहाँ पे germs है और जो जितनी भी dead skin है, वो सब खतम हो जाए, आपके private part बार-बार dark ना रहें, यह थी कुछ ऐसे trips and tricks और एक remedy जो की हम सब को use करने चाहिए, आपके private part थोड़े से dark हो गया है, इस वीडियो प्लीज गिव दिस वीडियो अलाइक, कमेंट करके बिताये मुझे की कैसा लगा आपको वीडियो, शेर इट वीडियो फ्रेंज, आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आप मुझे दीम कर सकते हैं, अपनी क्वेरी, here is my handle, subscribe to my channel, press the bell notification so that you will get all my notifications, so yeah, I will see you in my next video till then, bye!